When price rise by 12%, if the expenditure is to be same, what is the percentage of consumption to be reduced? ठीक है, तो आपको कुछ ना कुछ कंजम्पशन लेना पड़ेगा। ठीक है, तो आप इस तरीके से ले सकते हैं कंजम्पशन को। मैंने आपसे कहा था कि सपोज आप हंड्रेड रुपीज़ में आप कुछ चीज़ ले रहे हो, आप हंड्रेड के जी ले रहे हो, ठीक है, आप हंड्रेड के जी राइस शुगर कुछ भी ले रहे हो आप, ठीक है। तो कंजम्पशन का मतलब है कि आप क्या ले रहे हो, ठीक है, उसका, उसका वेट यहाँ पर ज़रूरी है। तो हंड्रेड हंड्रेड इसलिए लिया है मैंने क्योंकि कैलकुलेशन मुझे ईजी चाहिए, ठीक है। अ, ओके, अच्छा, तो hundred rupees hundred K G, now price बढ़ गया है, प्राइस अब बारह परसेंट बढ़ गया है प्राइस, ठीक है। तो इस तरीके से मैं ब-, बताऊंगा आपको, बारह परसेंट प्राइस राइज हो चुका है, एरो करके दिखाऊंगा, ऊपर बढ़ चुका है। तो प्राइस तो हो चुका है हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़। अब हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़ का आपका कितना आएगा, हंड्रेड के जी आएगा, ठीक है। लेकिन आपने लेना तो हंड्रेड रुपीज़ का है, आपने एक्सपेंडिचर तो सेम रखना है भैया, ठीक है। अगर आप एक्सपेंडिचर सेम रखेंगे तो, तो आपने हंड्रेड रुपीज़ का ही लेना पड़ेगा। तो अगर अब हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़ का हंड्रेड के जी आ रहा है तो हंड्रेड रुपीज़ का अब लेस के जी आएगा, less, so that will be less by more, hundred by hundred and twelve into individual value hundred K G, ठीक है, ओके, सिंपल, ओके। तो अब यहाँ से अब देखो जो आपका कंजम्पशन आ गया वो ये आ गया, ठीक है, hundred into hundred upon hundred and twelve. आप चाहो तो उसको, अ, टू से कैंसिल कर सकते हो। This will give you fifty six, this will give you fifty, this will give you twenty eight, this will give you twenty five, ठीक है। So it will going to be, uh, this will give you fifty, this will give you fourteen, this will give you twenty five and this will give you seven, ठीक है। तो कितना आ रहा है, twenty five into twenty five upon seven K G, ठीक है। तो हंड्रेड के जी से आप twenty five into twenty five upon seven K G है, तो जाहिर सी बात है कंजम्पशन रिड्यूस हो चुका है। इफ यू कैलकुलेट, ठीक है, ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव अगर आप कैलकुलेट करोगे, okay, if you will calculate twenty five into twenty five by seven, it will be less than hundred K G, ठीक है, okay, it will be less than hundred K G, क्योंकि सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री पॉइंट समथिंग आएगा, twenty five into three point something will be less than hundred. तो आपने वही बताना है। अब कैसे हम लोग निकालते हैं सी, हम हाउ वी विल कैलकुलेट, ज़रूरी नहीं है कि आप यहीं पर इसको सॉल्व करो पूरा, ठीक है, ओके। तो इसको हम लोग क्या करने वाले हैं, So this will going to give you 25 into 25 is 625 by 7 kg ना। ओके, तो 625 बाई 7 kg, तो 100 kg से 625 बाई 7 kg, ये 100 kg है, 100 kg से 625 बाई 7 kg कम है। सो डिक्रीजिंग परसेंटेज निकालना है, decreasing percentage is equal to decreased value, तो बड़े से छोटी वैल्यू घटा दो, 100 minus 625 by 7 upon, upon decreasing percentage निकाल रहे हैं ना, decreasing percentage equal to decreased value upon larger value, larger value is 100 only, ठीक है, into 100, okay, larger value is 100 only, 100 100 cancel हो गया, ठीक है, ये इतना परसेंट आ जाएगा। तो 700 माइनस 625 बाई 7, तो ये कितना आ गया, 75 बाई 7 परसेंट। ओके, ठीक है, 75 ठीक है, 75 का मतलब है सेवन, अ, टेन ज़ा सेवेंटी, तो ten five by seven percent will be the answer, ten five by seven percent, ten five by seven percent, D is the right answer. बहुत अच्छे, ठीक है, टेन फाइव बाई सेवन। तो कैसे इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग परसेंटेज से आप निकाल, I have not written the formula, मैं फॉर्मूला लिख लेता हूँ जो बच्चे नए हैं, ठीक है। That decreasing percentage is equal to decreased value, जब ऊपर डिक्रीज्ड वैल्यू होगी तो नीचे हो गया larger value into 100, so simple.